हेलो फ्रेंट्स बेलकम बैक टो माई चैनल आज इस वीडियो में हम बहुत ही एजी तरीके से कपड़े की डोरी बनाएंगे और साथ में लटकन पहले मैंने यहाँ पेक कपड़ा लिया और उसे उरेब सेफ में पट्टी कट कर लेंगे पट्टी की जो चौड़ाई हो एक से देड़ इंच हम लेगे इसके बाद यहाँ पर कट कर लेगे लंबी पट्टी बनाने के लिए साथ में यह दो पट्टियों को अटैच कर देते इस तरह तिरशे में लेकर देखे यह उरेब है उरेब कपड़ा इसलिए लेते हैं क्योंकि डोरी को पुल्टने में आसानी होता है और यह काफी स्टेचेबल होता है डोरी बनाने के लिए बेस्ट होता है औरेब पट्टी असके बाद इसको यहां से सिल देंगे ताकि हमारी डोरी जो है वो लंबी आए बनकर उसके बाद जितनी बारी डोरी बनानी है उसी हिसाब से सिलाए लगाएंगे तो वीडियो स्किप के बिना पूरा देखिएगा और आप अगर मेरे चैनल पर पहले बारा है तो प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा लाइक और सेर भी जरूर करिएगा देखिए कितनी बारिक से सिलाई और जो भी एक्ष्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देना है यहां पर सूई और धागे की मदद से मैं इसको पलट करके सीधा करूंगी उल्टे सैट से सूई को डालना है पहले मैंने वहां पर धागे का गाट लगा दिया और उसके बस सूई को उलट कर सीधे से पहनाते हुए उपर के और निकालना और एक हाथ से कपड़े को पकड़ना है और दूसरे हाथ से धागे को पकड़ना है और इधर कपड़े को खिचना है ताकि हमारी पट्टी जो है वो सिधा हो जाए उंगली की मदद से इसको सिधा करना है देखे ये काफी बारिक डोर बन की आई है हाई है यहाँ तो है यहाँ पर में इस फोर इंच का सबस्ट यहाँ लेती और इसमिन कि choosing की मदद से सेपड दे देऊी हूं है है यहाँ पर मैं बार इस लेती हूं गोटाब टि और इसको automate यहां पर किनारे लगार दिना यहां पर को रखते हूए इसक случае करते हूँ धर करते हुए उसके बाद देखे जेह रसे निधार है यहां पर से अधर कर दालएद रहे हुआ आप यहाँ पर कोई भी लेस ले सकते मेरे पास यही था मैंने इसी को लगा दिया है ताकि वहाँ पर बंद भी हो जा और एक खुबसूरत लूप भी आए उसके बाद यहाँ पर मैं मोती एक्ष्ट्र लगा देती हूँ ताकि इसमें और थोड़ी खुबसूरती बढ़ जाए यहाँ पर आप कुछ भी लगा सकती हो मोती के जगह में मोती वाला लेस भी आता है वो भी आप लगा सकती हो देखें ये काफी खुबसूरत लटकन और डोर बनकर तयार हो चुका है ये आप अपने पिलेन सूट में भी अगर अटेच कर देते हो तो बहुत खुबसूरत लगेगा ये बिलाउच के लिए भी है थांक यू